नमस्कार आप देखना शुरू कर चुके हैं सियूर का डिज्टर पेट फोर्म और मैं मौझूद हूँ अभी जेडियू प्रदेश कर जले पत्नम में और हमारे साथ जेडियू की बिद्वान परोकता अधिवक्ता भी रहे हैं और जेडियू को डिफेंड करते हैं परोकता है हम इन से समझने के प्यास करेंगे कि बिएट के जो बिहारती हैं बीपेसी की परिक्षा दे चुके हैं और बिहार सरकार ने इनिसियेट लेते हुए सुप्रीम कोर्ट में असलपी दायर किया जजो का जो रुख था वह सरकार के पक्षमन ने उने कारण असलपी को वापस कर है तो आखी जो बिएट के भारती थीए और उपास कर जाते हैं तो सरकार के क्या निती है कुछ नकाडी रखते हैं अब सब ये जन्ता अलिग्स एस्टेंड है बिहार सरकार चाहती है कि सभी वर्मों को सुअ को और बिहार में जो बाहालियों का पाम तानता लगा हुआ है लोगों को नोक्णिया मिले रोजगार मिले ताक्य बिहार आत्मनिर्भर होशके, और बिहार समय सिमा के संदोग कहाएं, कि ए पर सुमय मों की ऑपर स्थिती तरफ स्ट्रेम कोट में अपने अपने इसका पूरा-पूरा फाइदा मिले, कोई बंचित ना रहे, सरकार की ये मंसा है, चुकि जो काम कर रही है सरकार, जो बहाली हो रही है राज में, किसी को बंचित ना होना परे, सबको इसका आउसर मिले, ये सरकार चाहती है. तो आखिर जब अप एसर भी वापस ले लिए हैं, तो अब रिजल डियलेड़ अभियार्थियों की जारी करेंगा ना, उनकी स्वी संख्या तो सरह 3 लाग से ज्यादा है, फिर सरकार इस पर सूचे कि क्या करना है आगे, कैसे इनको लाब मिलेगा, भिये अभियार्थियों के लिए, और सभी कैटेगोरी के लोगों के लिए सरकार कृत संकल्पित है, उसके उत्थान के लिए, उसकी तरक्की के लिए, उसकी हिस्सेदारी के लिए, तो आप सुन रहे थे, जेडियू परवक्ता हिमरास सहब को, इन्होंने कहा कि बियेड के जो भियार्थियों निरास नहों, साथ ही डियेड के भी जो भियार्थियों निरास नहों, बिहार सरकार दोनों के हित में कोई बड़ा नेने के लिए हमेशा सोचते रहती है, और सरकार का नेने रहा है कि 10 लाग से ज़्यादा लोगों को हम रुजगार देंगे, तो सरकार उस दिशा में भी आगे